Hello जी, नमस्ते, राम राम, आदाब, सत श्री अकाल, गुड इवनिंग। हाँ जी, गुड इवनिंग। क्योंकि भाई एडिटिंग अभी हो रही है ये मंडे को, भाई सोमवार को आज ही और शाम को अभी वीडियो अपलोड करेंगे। उम्मीद करती हूँ मेरा यूट्यूब परिवार और आप सभी जो मुझे न्यू देख रहे हैं, नए पहली बार चैनल पर आए हैं, सब ठीक होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और मज़े में होंगे। भाई आज का दिन सभी का अच्छा गया होगा, उम्मीद करते हैं भाई सब खुश रहें, मस्त रहें अपनी अपनी लाइफ में। तो आज भाई रूम की डीप क्लीनिंग हुई है, तीनों रूम की हुई है, पर वीडियो हमने एक में ही बनाई है, नहीं तो फिर वीडियो बहुत लंबी हो जाती है। तो हमने फिर इस रूम की में ही वीडियो बनाई है। तो उनको भाई जो दो रूम थे वो ऐसे ही हमने साफ़ कर दिए, क्योंकि वीडियो फिर लंबी हो जाती है ना, तो इसलिए आज हम इस वाले बेडरूम की deep cleaning करने लगे हैं। और क्योंकि भाई वैसे तो पोछा तो खैर लगता रहता है, पर बेड के नीचे ना बहुत सारी ना धूल मिट्टी सी इकट्ठी हो गई थी और हमने सोचा कि आज ना बेड के नीचे से डीप क्लीनिंग करेंगे। भाई बेड को हटा तो नहीं पाए, वैसे तो सोच रहे थे कि बेड को हटा के ना फिर डीप क्लीनिंग होएगी बेड की अच्छे से, तो फिर इसके पीछे से और नीचे से साफ़ करेंगे। पर फिर मैंने सोचा कि टाइम बहुत लग जाएगा और इतना टाइम है नहीं, क्योंकि फिर सारे रूम साफ़ किए ना, लास्ट में इस रूम में आए थे हम। तो फिर वाइपर में हमने फंसा के भाई कपड़ा, तो फिर बस कर दिया साफ़। और इसके नीचे से ना सच में भाई बहुत गंद निकला। बेड, तीनों बेड बेड है ना जो, तीनों बेड के नीचे से बहुत ही गंद निकला है। और पर ये है, चलो साफ सफाई जो क्लीनिंग का हमारा आज का अभियान था ना, वो अच्छे से हुआ है भाई। <laughs> क्लीनिंग जो साफ सफाई का अभियान था ना, डीप क्लीनिंग का, वो हमारा अच्छे से हो गया है। मतलब ये नहीं रहा कि हाँ हाय वहाँ से साफ़ नहीं हुआ, कि वहाँ से भाई ये बेड के इधर से रह गया उधर से, बिल्कुल साफ़ किया भाई, क्लीन <laughs> डीप क्लीन जिसे बोलते हैं वही सफाई हुई है। और जो भी भाई चैनल पर पहली बार न्यू आए हैं और चैनल को सब्सक्राइब करके मेरे यूट्यूब परिवार का मेंबर बन जाइए, तो और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि जो भी नई वीडियो आए और नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। और वीडियो को लाइक करना मत भूलिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो भाई बीच बीच में ईशांत ने भी मेरी भाई बहुत हेल्प की। आ, मतलब बच्चा ना सच में भाई बच्चा ना बहुत हेल्प कर देता है घर में, अगर बच्चे हैं ना सच में हमारे छोटे छोटे काम ना ये फटाफट दौड़ दौड़ के कर देते हैं और इनकी बच्चों की ही हेल्प से काम जल्दी हो जाता है। तो पोछा वगैरह सारा हो गया था, तो ये जो टीवी वाला पैनल था ना भाई, एलईडी पैनल, तो इसको साफ़ करने लगी थी। इस पर भी भाई बहुत मतलब पेन से, स्केच से ईशांत ने चला दिए थे, तो वो स्केच जो लगे हुए थे भाई वो साफ़ करने लगी थी और हो गए थे भाई, क्योंकि इससे साफ़ हो जाते हैं जो ये स्केच वगैरह होते हैं ना, वो साफ़ हो गए थे। तो बस ये करने लगी थी पोछे वगैरह लगाने के बाद। बाकी रूम तो हमारे साफ़ हो ही गए थे, आपको बता दिया हमने। तो बस यही करने लगी थी। ये देखिए भाई, ये पैनल साफ़ करने के बाद हमारा सारा काम कंप्लीट हो जाता है भाई। बस यही काम बाकी था, बाकी सारा हमने फिनिश कर दिया है। झाड़ू पोछे सब कुछ हो गया है और सभी कमरे बंद कर दिए, कर्टन वगैरह लगा लिए ताकि बाहर से कोई धूल मिट्टी अंदर प्रवेश ना कर सके, एंट्री ना कर सके बस। और कई दिनों से सोच रही थी भाई ये पैनल तो साफ़ करने की, मैं भी ये पैनल साफ़ करने स्केच से चले हुए थे एक दो। और कुछ कल ना ईशांत ने जो कोक की बोतल खोली ना भाई, तो वो हिला दी थी और वो एकदम से बाहर सारी निकल गई और यहाँ सारे में ना छिंटे छिंटे लग गए थे। थोड़ा सा उसकी वजह से भी आज तो भाई फिर सोच ही लिया था कि आज तो इसकी बारी <laughs> लगा ही देनी, और लगा दी थी फिर इसकी बारी। तो फिर ईशांत, बल्कि ईशांत बोल रहे हैं मम्मा अब भूख लगी खाना बना दो। तो मैंने कहा ये थोड़ा सा रह गया भाई, इसके बाद फिर ईशांत को लंच बना के देंगे। और टाइम भाई <laughs> टाइम हो गया है एक बज के पाँच मिनट। तो बच्चों को तो भाई भूख लग जाती है। मैंने कहा भाई जहाँ इतनी देर रुका है ना, पाँच पाँच या दस मिनट और रुक जा, फिर मैं आपको खाना बना के देती हूँ। बस बाकी तो हो ही गया सारा काम, यही रह गया था थोड़ा सा। और ये जो स्नेक प्लांट है भाई, तो इसमें भी पानी डालना था, काफ़ी दिन हो गए थे। तो इसके मैं ना ये जो लीव्स हैं पत्ते, इन पे हाथ लगा के देख रही थी, थोड़े से ना ये ढीले से हो रखे हैं, तो मतलब और मिट्टी सारी सूख रखी है, तो मतलब इसको पानी चाहिए भाई। मैं तो ऐसे ही पता लगाती हूँ, जब ये थोड़ा ढीला सा हो जाता है ना तो फिर समझ लो इसको ना पानी की ज़रूरत है। और ये बिल्कुल सूख सी गया था। तो ईशांत को बोल रही थी, ईशांत एक गिलास पानी का लेके आ जाए, इसमें पानी डाल देंगे भाई। और ईशांत ना पानी तो लेके आया, गिलास ना बिल्कुल ऊपर तक भर के लेके आया और पानी भाई मेरे ऊपर गिर गया था फिर। तो बस ये हो गए जी हमारे यहाँ वाला काम भी। ये सारे कैंडल स्टैंड ये भी धो, वैसे तो धोने थे मैंने, ये कैंडल स्टैंड है जो, पर धोए नहीं, फिर देखेंगे अगला, अगली बारी में देखेंगे भाई इनको धोएंगे। अब तो आज थोड़ा सा ऐसे ही कर दिया साफ, है ना, धोने क्यों रखे हैं।
लोहे के हैं, धोए भी जाएंगे आसानी से, कोई दिक्कत नहीं है। और पूरा भाई एक गिलास इसमें पानी का ना आराम से इस प्लांट ने पी लिया था। और ये प्लांट ना बहुत अच्छे से ग्रो कर रहा है इसमें। और दो तीन और थे भाई इसने एक प्लांट, वो पता नहीं भाई क्यों ख़राब हो गए, तो वो सूख गए। तो उनमें दूसरे प्लांट लगाएंगे, देखेंगे कल करेंगे वो काम। और इनकी पत्तियों पे भी ना बहुत धूल सी जमी हुई थी, तो इनकी भी ये पत्तियां थी ना जो लीव्स, इनको भी साफ़ करने लगी थी भाई। तो ये देखिए अकेली अकेली करके ना सारी पत्तियां हमने इनकी साफ़ कर दी थी। और बिल्कुल ये फिर एन साफ ना सुंदर लग रही थी। तो मुझे ना ये प्लांट बहुत अच्छा लगता है। और कल भाई देखेंगे जो दूसरे इनके साथ के जो प्लांट सूख गए थे ना, उनमें दूसरा लगाएंगे, देखेंगे। तो वो भी मैं यहीं रखती हूँ, अच्छे लगते हैं, है ना। वो भी इंडोर प्लांट है, कल लगाएंगे उनको। और हो गया था भाई यहाँ का मेरा काम। तो जाते जाते फिर कपड़ा तो हाथ में था, मैंने सोचा चलो इसको भी भाई थोड़ा थोड़ा सा साफ़ कर देते हैं। तो इनको मैं बोल रही थी जो हाथ में ये मूर्ति सी है कि आपको आज नहलाएंगे नहीं और ऐसे ही साफ़ कर देते हैं, क्योंकि मैं ना जब भी इनको साफ़ करती हूँ तो पानी में अच्छे से इनको भी नहला के फिर साफ़ करती हूँ। पर आज तो ऐसे ही कपड़े के साथ मैंने इनको साफ़ कर दिया।